Hi everyone, welcome back to Banking Boost YouTube channel. आज हम लोग इस पार्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे O triple S C computer skill test को, और इस पार्टिकुलर वीडियो में आप लोग को देखने को मिलेगा एम एस एक्सेल का एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप लोग को इसी तरह का वीडियो आगे भी मिल सके। तो चलो पहले हम लोग क्वेश्चन को रीड करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट क्या दिया गया है, in an M S Excel create the following table. तो आप लोगों को ये टेबल क्रिएट करना पड़ेगा, जहाँ पर आप लोगों को क्या दिया गया है, ऑपरेटिंग सिस्टम और number of users in millions में दिया गया है। ठीक है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम कुछ डाटा दिया गया है और नंबर में आप लोगों को कुछ डाटा दिया गया है। तो ये टेबल आप लोगों को क्रिएट करना पड़ेगा। उसके बाद क्या बोल रहा है सेकंड नंबर में, set the column name operating system and number of users in millions as bold. तो आप लोगों को ये बोल्ड में रखना पड़ेगा, ठीक है, हेडिंग को। And background colour as yellow, background colour आप लोग को येलो रखना पड़ेगा। And border as thick outside, और जो बॉर्डर रहेगा ना, और बॉर्डर आप लोग को यहाँ पर इंसर्ट करना पड़ेगा एज थिक आउटसाइड वाला बॉर्डर। उसके बाद क्या बोल रहा है, create a two D pie chart with information provide in the table you created. जो आप लोग यहाँ पर बनाओगे उसके अकॉर्डिंग आप लोग को एक टू डी पाई चार्ट वहाँ पर इंसर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद क्या बोल रहा है, sort the table in largest to smallest order in basis of data in column number of users in million. जो ये मिलियन में दिया गया है ना, उसको हम लोग को सॉर्ट सॉर्ट करना पड़ेगा लार्जेस्ट टू स्मॉलर में। उसके बाद क्या बोल रहा है, calculate total and average of data for the column number of users in millions using pre defined formula below the table. तो यहाँ पर आप लोग को टोटल और एवरेज निकालना पड़ेगा। तो हम लोग अभी प्रैक्टिकल करके सीखेंगे तो सारा चीज़ आप लोग को इन डिटेल में समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं एक्सेल को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर कुछ डाटा दिया गया उसको हम लोग टाइप कर लेते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया तो हम लोग यहाँ पर क्या कर लेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये रहा ऑपरेटिंग सिस्टम। उसके बाद क्या दिया गया है, उसके बाद हम लोग यहाँ पर देख लेंगे number of users in millions, number of users in million, in millions, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अगर आप लोग डबल क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटेड ये स्पेस ले लेगा, ठीक है। यहाँ पर डबल क्लिक कर देना है। जैसे मैं क्लिक करा ये आप लोग को हाइड नहीं होगा, ठीक है, इस तरह से आ जाएगा। सिस्टम का देखो एस जो है ना वो कैपिटल है, तो यहाँ पर मैं कैपिटल कर लेता हूँ। उसके बाद हम लोग को ये क्या बोला गया है, बोल्ड रखना है, तो बोल्ड रख लेंगे। और यहाँ पर हम लोग को कलर फिल करना है, तो यहाँ पर हम लोग कलर भी फिल कर लेंगे। कलर फिल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फॉन्ट जाना है। यहाँ पर आप लोग को डिफरेंट डिफरेंट दिया गया है, लेकिन येलो बोला है तो इस टाइम हम लोग क्या करेंगे, येलो कर लेंगे, ठीक है। तो ये रहा येलो। उसके बाद क्या बोला गया है देख लेता हूँ एक बार क्वेश्चन में। उसका कुछ डाटा दिया गया, इस डाटा को हम लोग फिल कर लेते हैं पहले। तो ये दिया गया विंडोज़, विंडोज़। उसके बाद क्या दिया गया लिनक्स। उसके बाद क्या दिया गया सोलारिस, सोलेरिस, उसके बाद मैक, मैक ओएस, ठीक है। तो ये मैंने डाटा फिल कर लिया। उसके बाद यहाँ पर नंबर में कुछ डाटा है उसको भी हम लोग टाइप कर लेंगे, 7.21, 4.12, उसके बाद 2.69, उसके बाद 1.3, ठीक है। तो ये मैंने टाइप कर लिया। उसके बाद जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अलाइनमेंट जो है लेफ्ट में हुआ है, तो हम लोग लेफ्ट में ही कर देंगे। तो इसको मैं डाटा को सेलेक्ट करके लेफ्ट अलाइनमेंट यहाँ से आप लोग कर सकते हैं, क्लिक करोगे तो ये लेफ्ट की ओर अलाइनमेंट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग को क्या बोला गया था एक बार देख लेता हूँ। Background colour as yellow and border as thick, यहाँ पर आप लोग को थिक आउटसाइड बॉर्डर देना है हेडिंग्स में, ठीक है। तो हेडिंग में हम लोग दे देंगे। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, ये जो डाटा है ना इसको सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ तक। उसके बाद आप लोग को थिक आउटसाइड का एक बॉर्डर देना है। तो बॉर्डर देने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर आप लोगों को क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग को थिक आउटसाइड का बॉर्डर मिल जाएगा। तो हम लोग देख लेते हैं एक बार। तो outside thick box border, thick bottom border, देखो थिक आउटसाइड यहाँ पर नहीं दिया गया है, ठीक है। हो सकता है आप लोग को भी नहीं मिले या फिर मिल भी सकता है, यहाँ पर रहता है कुछ कुछ वर्जन में। तो ये 2013 का वर्जन है तो यहाँ पर नहीं है। तो आप लोग किस तरह से दे सकते हो, तो यहाँ पर आप लोग मैनुअली कर सकते हो। मोर ऑप्शन बॉर्डर में चले जाना है। मोर बॉर्डर में चले जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर देखो बॉर्डर का ऑप्शन आ चुका है। तो ये देखो थिक, इसको हम लोग थिक बोलते हैं। तो यहाँ पर क्लिक कर देना एक बार आप लोगों को। तो यह आउटसाइड बोला है तो इसको हम लोग आउटलाइन से इंडिकेट करते हैं, इसको हम लोग आउटलाइन कर देंगे। देन जैसे ही ओके करेंगे तो देखो ये आउटसाइड बॉर्डर यहाँ पर लग चुका है, ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद हम लोग को क्या करने बोला है एक बार देख लेता हूँ मैं। तो ये हो चुका है yellow thick outside, create two D pie chart. देखो two D pie chart create करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, कुछ डाटा जो दिया गया है उसको सॉर्ट कर लेंगे, ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो चलो हम लोग सॉर्ट कर लेते हो। तो सॉर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको हम लोग सेलेक्ट करें जो भी डाटा आप लोग को करना है। यहाँ पर आप लोग देखो होम सेक्शन में चले जाना है। होम सेक्शन में आप लोग को एडिटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, सॉर्ट फिल्टर। तो यहाँ पर आप लोग को क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम लोग को लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट बोला है, तो लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट में आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो, एक बार यहाँ से क्लिक भी कर सकते हो। देन यहाँ पर चले जाना है। देन आप सॉरी आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे ना तो इस तरह से भी कर सकते हो, कस्टम में भी जा सकते हो। देखो ये ए टू जेड दिख रहा है, लेकिन ए टू जेड नहीं करना है, हम लोग को नंबर में करना है। तो आप लोग चाहो तो कस्टम भी कर सकते हो। कस्टम में चले जाना है। कस्टम में चले जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, Number of number of users in million वाला में चले जाना है, क्योंकि यहाँ पर नंबर दिया गया है तो नंबर में हम लोग चले जाएंगे। यहाँ पर वैल्यू किस फॉर्म में है, तो आप लोगों को वैल्यूज फॉर्म में है, ठीक है, नंबर में। देन हम लोग को क्या करना है, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, तो लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट में क्लिक कर देना है। देन आप लोग क्लिक कर देना है, ठीक है। तो देखो लार्जेस्ट से स्मॉलेस्ट में यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोगों को क्या बोला गया, एक टोटल करना है। तो चलो हम लोग टोटल भी यहाँ पर कर लेते हैं। तो हम लोग टोटल कर लेंगे, टोटल, और एक एवरेज बोला गया था तो हम लोग एवरेज भी कर लेंगे यहाँ पर। तो टोटल हम लोग को किस तरह से फाइंड करना पड़ेगा, इक्वल टू का साइन देना है, देन आप लोग को सम टाइप कर लेना है। सम टाइप करने के बाद डबल क्लिक करना है, देन ये वाला जो रेंज है इसको सेलेक्ट करके bracket close, then enter press कर देना है, ठीक है। तो ये आ जाएगा इस तरह से आप लोग का टोटल। देन हम लोग को एवरेज करना है। एवरेज करने के लिए इक्वल टू का साइन देना है, एवरेज यहाँ पर कर लेना है आप लोगों को। एवरेज ऐसे करोगे यहाँ पर आप लोगों को कमांड आ जाएगा। देन आप लोगों को इसको सेलेक्ट कर लेना है, देन ब्रैकेट क्लोज, देन आप लोगों को इंटर कर देना है। तो इस तरह से आप लोगों का कुछ डाटा आ जाएगा, ठीक है। और पॉइंट के बाद आप लोग डबल डिजिट ही रखो तो ज़्यादा बेहतर रहता है, ठीक है, अगर कुछ ना बोला जाए तो हम लोग यहाँ पर डबल डिजिट कर लेंगे, एक और ये दो, ठीक है। उसके बाद हम लोग को क्या करना है, हम लोग को ये जो डाटा दिया गया उसके बेसिस में हम लोग को एक पाई चार्ट इंसर्ट करना है। तो विंडो से हम लोग यहाँ तक क्या करेंगे, एक पाई चार्ट को इंसर्ट कर लेंगे। इसको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करने के बाद इंसर्ट में चले जाना है। इंसर्ट में जाने के बाद देख सकते हो यहाँ पर पाई चार्ट दिख रहा है आप लोगों को। तो pie chart two D pie chart बोला गया है, हम लोग टू डी ले रहे हैं। अगर आप लोग को थ्री डी बोला जाए तो थ्री डी लेना है। जिस तरह से आप लोग को इंस्ट्रक्शन हो उसी हिसाब से आप लोग को करना है। तो ये मैं क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि एक टेबल आ चुका है। तो यहाँ पर हम लोग टेबल को रख देंगे, ठीक है। उसके बाद आप लोग चाहो तो यहाँ पर डाटा लेवल को ला सकते हो। डाटा लेवल मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ तो ये देख सकते हो डाटा लेवल भी आ चुका है। देखो चार्ट टाइटल यहाँ पर कुछ बोला नहीं गया है तो मैं यहाँ पर इसको अनचेक कर देता हूँ। तो यहाँ पर प्लस में क्लिक करके आप लोग को अनचेक कर देना है, ठीक है। अगर आप लोग चाहो तो यहाँ भी कर सकते हो, डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करो, देन की प्रेस करोगे तो ये डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग डिलीट भी इस इस तरह से भी कर सकते हो, ठीक है। आप देख लेता हूँ क्या कुछ बोला गया है। तो ये तो हो चुका है, ठीक है। देन आप लोगों को सॉर्टेड लार्जेस्ट लार्जेस्ट वाला भी हो चुका है, कैलकुलेट टोटल एवरेज भी मैंने कर दिया है, ठीक है। तो ये भी हो चुका है, ये भी हो चुका है और ये भी हो चुका है। तो ये क्वेश्चन यहीं पर ख़त्म होता है। आशा करता हूँ आप लोगों को बहुत कुछ जानने को मिला है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक बार हम लोग दिखा देता हूँ आप लोग इसको किस तरह से सेव कर सकते हो। कंट्रोल पी करोगे तो डाटा कुछ आप लोग को इस तरह से दिखेगा, ठीक है। देखो इस तरह से आप लोग को देखने को मिलेगा, लेकिन देखो यहाँ पर बॉर्डर नहीं दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि इंस्ट्रक्शन में बॉर्डर के बारे में कुछ नहीं बोला गया है। देखो क्लियरली तो बोला गया है थिक आउटसाइड। अगर आप लोग को पूरे डाटा में थिक आउटसाइड बोला गया है होता तो पूरे में तो बोला नहीं गया, आई थिंक ये हेडिंग के लिए ही बोला गया है। अगर आप लोग को पूरे में बोला था तो आप लोग क्या करते हैं, यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से सेलेक्ट करके आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर बॉर्डर में चले जाना है। बॉर्डर में चले जाने के बाद मोर बॉर्डर में जा सकते हो, उसके बाद थिक में क्लिक कर देना है। देन आप लोगों को आउटलाइन में क्लिक कर, कर देना है। देन आप लोगों को ओके कर देना है। तो ये पूरे पूरे आपको आउटसाइड में पूरा पूरा की पूरा बॉर्डर दिख जाएगा, ठीक है। लेकिन ये आउटसाइड जो है, आउटसाइड थिक बॉर्डर बोला गया, ये पूरे के लिए नहीं बोला गया है, ध्यान रखना, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, इसके लिए आप लोग ऑल बॉर्डर एक बार दे दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जब आप लोग इसको प्रिंट आउट करोगे तो ऑल बॉर्डर दे दो। अगर नहीं बोला जाता है तो आप लोग नहीं भी दे सकते हो, अगर दे देते हो तो ज़्यादा बेटर रहता है। अब अगर आप लोग कंट्रोल पी करोगे तो कुछ इस तरह से डाटा देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.